मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल study with Pradeep में। दोस्तों, संकल्प बैच में हम लोग लगातार अपने TGT, PGT, Lt और GIC के कोर्स को आगे बढ़ा रहे हैं, जिसमें हम लोग हिंदी मीडियम में पढ़ते हैं और हिंदी मीडियम में पढ़ने के लिए हम लोग लगातार उसमें क्या काम कर रहे हैं, एक एक टॉपिक को सिलेक्ट करके आगे की दिशा में ले चल रहे हैं। अगर बात करें यहाँ पे टॉपिक की, तो यहाँ पे एक सेकेंड टाइम लेंगे आपका। अगर हम टॉपिक की बात करें तो टॉपिक में आपके जो भी टॉपिक हैं, जैसे इस समय हमको पढ़ना है Protozoan disease. Protozoan disease पे एक वीडियो हमने आपको प्रोवाइड कराया था और उसके बाद ये पूरा शॉर्ट की है जिसमें आप सभी पढ़ लें तो मुझे गारंटी है कि अगर यहाँ से आपके प्रश्न आते हैं तो एक या दो प्रश्न Protozoan disease से पूछे जाते हैं और दोनों मिल जाएंगे। हालांकि डिटेल में उसे पढ़ेंगे और एक एक करके समझेंगे, प्रैक्टिस पेपर भी करेंगे। ये नोट्स की क्लास है और मैंने आपसे बताया था कि एग्जाम पॉइंट्स, नोट्स और आपके जो बूस्टर डोज और एनसीईआरटी क्वेश्चन आंसर यानी एनसीईआरटी प्रैक्टिस पेपर, ये सभी आपको हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों मिलाकर 199 में और सिर्फ एक एग्जाम पॉइंट लेने के लिए आप 99 रुपीज़ में चैनल से प्राप्त कर सकते हैं अगर आप TGT, PGT, Lt, GIC की तैयारी कर रहे हैं तो। चलिए देखते हैं पहली पॉइंट क्या है। पहली डिजीज़ है malaria. Malaria disease का जो वेक्टर है वो है फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो है और एक इसके सिम्टम भी पढ़ेंगे, पैथोजेनेसिस भी पढ़ेंगे, क्या है जांच इसकी, पहले यहाँ पर देखते हैं। मलेरिया आपके कोर्स में इम्पॉर्टेंट है, इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि इस क्लास ट्वेल्थ के कोर्स में है और इसकी लाइफ साइकिल भी दी गई है, इसलिए इम्पॉर्टेंट है। तो मलेरिया जो है चार इसकी स्पीसीज हैं उससे फैलता है। प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम से होता है, प्लाज्मोडियम वाइवैक्स से होता है, प्लाज्मोडियम मलेरी से होता है और प्लाज्मोडियम ओवेल से होता है। इसकी पूरी लाइफ साइकिल हम लोग वीडियो क्लास में करेंगे, अभी हम आपको पूरी चीज़ें कवर करा रहे हैं और एक एक को करके हम वीडियो क्लास में कवर करने वाले हैं। यहाँ पे अगर हम वेक्टर की बात करें तो फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो है जिसके थ्रू ये फैलता है, यानी one person to another person move करता है, यानी कह दें तो कम्युनिकेबल डिजीज के रूप में जाना जाता है। पैथोजेनेसिस की बात करें तो the parasite attack to the liver and RBC. इसका जो अटैक होता है किस साइड पे होता है, लीवर पे होता है और कहाँ होता है, आरबीसी की सेल पे होती है। It multiply within liver cell, ये कहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं, लीवर सेल में मल्टीप्लाई करते हैं। Enter to the blood stream, rupture to RBC, it release to the toxic substance called hemozoin. यहाँ से एक विषैला पदार्थ निकलता है जिसे हम लोग हीमोजोइन के रूप में जानते हैं, विच काज फीवर, जिसकी वजह से फीवर होता है यानी बुखार हो जाता है। The sporozoites is the infectious stage. और आपसे पूछा जाता है अब इसका जो इन्फेक्शियस स्टेज होता है, एक्चुअली में कई बार क्वेश्चन यही पूछा जाता है कि वह कौन सा स्टेज है जहां से इसका इन्फेक्शन फैलता है, तो उसका नाम है स्पोरोजॉइट, यानी स्पोरोजॉइट स्टेज से ही इसके इन्फेक्शन फैलते हैं। तो ये आपके इंपॉर्टेंट है, यानी इस पॉइंट को अगर देखा जाए तो इसमें दो पॉइंट इंपॉर्टेंट है। पहले का अटैक कहाँ करता है यह इंपॉर्टेंट है, और इसके बाद इसका जो टॉक्सिक सब्सटेंस है यह इंपॉर्टेंट है, साथ में जो इसका स्टेज होता है स्पोरोजॉइट यह इंपॉर्टेंट है, यानी तीन क्वेश्चन आपके यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। इधर आ जाइए और इसके जो सिम्टम्स हैं फीवर है, हेडेक है यानी बुखार होगा, सर दर्द होगा, उल्टी होगी, ठीक है, एब्डोमिनल पेन यानी पेट में दर्द बनी रहेगी, and may lead to the fatal condition not treated by the organ failure. कह रहा है कि अगर इसका सही से इलाज नहीं किया जाता है तो ऑर्गन फेल्योर हो जाएंगे और अंततः जो नहीं होना चाहिए वही होता है, यानी डेथ हो जाती है। सेकेंड डिजीज जो है आपके प्रोटोजोअन से होने वाली डिजीज सेकेंड है आपकी अमीबियासिस या इसी को अमीबिक डिसेंट्री कहा जाता है। हिंदी में इसे कहते हैं पेचिस पड़ना, अमीबियासिस कह सकते हैं या अमीबिक डिसेंट्री कह सकते हैं। ये इसके डिजीज के नाम है, यानी मेडिकल टर्म में इसे यूज किया जाता है। ये फैलता है एंटअमीबा हिस्टोलिटिका से। एक क्वेश्चन आपसे कई बार पूछा जाता है, हालांकि कई बार इस क्वेश्चन का ऑप्शन जो ये दिया भी जाता है एंटअमीबा जिंजिबैलिस यानी पायरिया रोग जो होता है वो एंटअमीबा जिंजिबैलिस के कारण होता है, और एंटअमीबा हिस्टोलिटिका से जो होता है आपका अमीबिक डिसेंट्री हो जाता है यानी अमीबियासिस हो जाता है। अगर इसकी बात करें, इसका वेक्टर जो है, इसका वेक्टर कोई ऐसा कोई नॉन वेक्टर नहीं है, बल्कि ये कंटामिनेटेड जो ट्रांसमीटर होते हैं कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर से, यानी दूसरे जल और पानी से ये फैलते हैं, ठीक है, उसके बाद उसी से फैल जाते हैं। अगर इसका हम पैथोजेनेसिस की बात करें तो पैथोजेनेसिस में आ जाएंगे इन्वेड्स इंटेस्टाइनल म्यूकोसा। ये किस पे अटैक करता है? इंटेस्टाइन पे अटैक करता है। इंटेस्टाइनल म्यूकोसा यानी जो म्यूकस निकलता है उस म्यूकस के निकलने के लेयर को या तो बढ़ा दे या तो घटा दे, and spread through the part of the liver, और कहाँ तक ही फैल जाता है? लीवर तक फैल जाता है। Causes dysentery and liver abscesses the infection stage of the trophozoite. इसके इन्फेक्शन की स्टेज क्या होती है? ट्रोफोजॉइट स्टेज होती है, यानी जिसकी वजह से इन्फेक्शन होता है उसे ट्रोफोजॉइट स्टेज कहा जाता है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर इसके हम कैरेक्टरिस्टिक मतलब सिम्टम की बात करें तो एब्डोमिनल पेन यानी पेट में दर्द होती रहेगी, लूज बॉल मूवमेंट यानी लूज मोशन होता रहेगा, ब्लडी स्टूल यानी जो मल सिक्रीट होंगे उसमें खून के अंश पाए जाएंगे, और लॉस ऑफ एपेटाइट भूख का नुकसान होगा, भूख नहीं लगेगी और अनिच्छा बनी रहेगी, और लीवर यानी फीवर आपको हल्का फुल्का बुखार भी हो सकता है। तीसरा इंपॉर्टेंट जो डिजीज है यहाँ पे, थर्ड डिजीज जो सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, वो है अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस और ट्रिप ट्रिप्नोसोमेसिस। अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस है या इसी को ट्रिप्नोसोमेसिस कहा जाता है। ये होता है ट्रिप्नोसोमा ब्रूसाई से या गेम्बेसिस से, ट्रिप्नोसोमा ब्रूसाई और रोबडेंसिस से। दो इसकी अलग अलग स्पीसीज हैं, या तो ट्रिप्नोसोमा ब्रूसाई रेमडेंसिस है या तो गेम्बेसिस है, इससे फैलता है। ये होता है सीसी मक्खी से, सीसी मक्खी के द्वारा फैलता है। सीसी मक्खी है, टी से लिखा गया है, सीसी फ्लाई से ये फैलता है। और ये जो है इसका जो अगर पैथोजेनेसिस की बात करें तो ये किस पे अटैक करता है? बी लिम्फोसाइट पे।
ब्लड में आप पढ़े होंगे, ब्लड का जो कंपोजिशन होता है उसमें आपका टी लिम्फोसाइट और बी लिम्फोसाइट आता है। तो बी लिम्फोसाइट पर अटैक करते हैं, लीडिंग टू टिश्यू डैमेज, और इसकी वजह से क्या होता है, आपका टिश्यू डैमेज करने लगता है। इसका सिम्टम क्या है, कैसे पता चलेगा? तो इसका सिम्टम ये है कि हाई फीवर हो जाएगा, मस्कुलर जॉइंट पेन यानी मसल्स में और जॉइंट्स में पेन हो जाएंगे, इरिटेबिलिटी मतलब चिड़चिड़ा, सॉरी इरिटेबिलिटी हो जाएगी, और उसके बाद लिम्फ नोड्स, जो लिम्फ नोड है वहाँ पे दर्द होने लगेंगे, स्किन रैशेस पाए जाएंगे। It left to the untreated, अगर इसका ट्रीटमेंट नहीं होता है तो न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम डेवलप हो जाएंगी, यानी न्यूरोलॉजी से संबंधित समस्याएं होने लगती हैं। आगे बढ़ जाते हैं, ट्राइकोमोनेसिस। अगली डिजीज है आपकी ट्राइकोमोनेसिस। ये होता है ट्राइकोमोनेसिस वेजिनेलिस से। किससे होता है? ट्राइकोमोनेसिस मोनेलिस, ट्राइकोमोनेसिस डिजीज का नाम है ट्राइकोमोनेसिस वेजिनेलिस से यह रोग फैलता है और यह सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज है, यानी सेक्सुअल ऑर्गन के कांटेक्ट से फैलता है। सेक्सुअल एस टी डी एस रोग के अंतर्गत रखा जाता है इसे। और इसमें होता क्या है, destroy epithelial cell, destroy epithelial cell यानी जो एपिथेलियल टिश्यू की कोशिकाएं होती हैं डिस्ट्रॉय होने लगती हैं, नष्ट होने लगती हैं। साइटोटॉक्सिक सब्सटेंस रिलीज होते हैं यहाँ से, और इससे क्या होता है, वेजाइनल पीएच, जो वेजाइना का पीएच है, खासतौर से फीमेल में होने वाला रोग है, तो वेजाइना का जो पीएच होता है इंक्रीजेज, बढ़ जाता है, and number of the leucocyte also increase, जिसकी वजह से ल्यूकोसाइट की संख्या बढ़ जाती है। It in response to the toxic substance release to the pathogen, और यह किसके कारण होता है, पैथोजन के रिलीज होने के कारण होता है, जिसकी वजह से क्या होता है, itching and burning of the genital organ and discharge. कह रहा है जेनाइटल आर्गन के अंतर्गत जो है जलन होगी और खुजली होती है। उसके बाद mostly asymptomatic of the male but female is the male lead to the many complication and कह रहा है कि मेल में तो हल्की फुल्की डिजीज होती है, लेकिन फीमेल में ये ज़्यादा डिस्टर्बेंस क्रिएट करती है, यानी फीमेल से ज़्यादा अट्रैक्ट करने वाली डिजीज है फीमेल में। अगला रोग है आपका टेक्सोप्लाज्मोसिस। टेक्सोप्लाज्मा गोंडी से फैलता है टेक्सोप्लाज्मोसिस। ट्रांसमि ट्रांसमिशन बाई ये किसके द्वारा फैलता है, तो कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर, यानी दूषित जल और पानी और मिट्टी से द्वारा ये फैलता है, और जो पक्षियाँ होती हैं उनके फर से फैलते हैं। इसकी जो स्टेज होती है sporozoite penetrate to the intestinal cell and multiply to the intestine. किसको पेनिट्रेट करता है, इंटेस्टाइनल सेल को, और किस मल्टीप्लाई कहाँ करता है, इंटेस्टाइन में मल्टीप्लाई करता है। It invade to the lymphatic system and blood damage to tissue and leading to the necrosis.
रेडनेस ऑफ आई, इसकी वजह से क्या होता है, आंख में लाल लाल रंग के मतलब स्पॉट बढ़े जाते हैं। ब्लर्ड विजन, विजन अच्छा नहीं होता, यानी ब्लर्ड दिखने लगता है, झिलमिलाता हुआ नजर आएगा। फ्लू लाइक सिम्टम, यानी ऐसा सिम्टम होगा जैसे लगता है सर्दी जुकाम में फ्लू में होता है ना, आंख में पानी भर आता है, आंखें लाल हो जाती, चढ़ी चढ़ी से लगती हैं, सेम उसी तरह की कंडीशन हो जाएगी, आपको क्लियर दिखाई नहीं पड़ेगा। और ये सभी कंडीशन किसके कारण होता है, यहाँ पे आपका टेक्सोप्लाज्मा गोंडी के कारण होता है, टेक्सोप्लाज्मोसिस कहा जाता है। यह भी आपकी इंपॉर्टेंट है, एक दो बार पूछा गया है। ब्लेंटेडेसिस, ब्लेंटेडेसिस नामक रोग ये जो है किससे होता है, ब्लेंटेडियम कोलाई से होता है और ये सुअर के वजह से फैलता है, यानी जहां आसपास में पिग पाए जाते हैं तो ये पिग की वजह से फैलते हैं, जहां पे आसपास में पिग पाए जाते हैं वहां पे। Encystation occur to the small intestine, encystation पाया जाता है मतलब ये जैसे ही शरीर के अंदर जाते हैं इंटेस्टाइन के ऊपर ये अपने एक सेफ्टी वाल बना लेते हैं जिसे आप सिस्ट वाल कहते हैं, और उसको बना करके इंटेस्टाइन में पड़े रहते हैं। जैसे ही इसमें अवस्था आती है ये स्पोरोजोइट स्टेज इसका स्प्रेड हो जाता है, माइग्रेट कर जाता है कोलन में और कोलन से बॉडी से बाहर चले जाते हैं। और ऐसी स्थिति में क्या होता है कि डिजीज स्प्रेड हो जाता है, लेकिन बॉडी में भी अटैक हो जाता है, यानी इंटेस्टाइन पे अटैक कर देते हैं। इसकी वजह से रोग कौन सा होता है, इसकी वजह से जो रोग हो जाता है उस रोग को हम लोग कहते हैं, इसकी वजह से जो रोग होता है उसे हम लोग कहते हैं अल्सर। अल्सर हो जाता है, यानी पेट में अल्सर जैसी कंडीशन हो जाती है। Ulcer due to the lesion of the colon, कहाँ पे अल्सर हो जाते हैं, कोलोन में, यानी इंटेस्टाइन में अल्सर हो जाते हैं, क्लोटॉइस में, blood and mucus of the stool, और जो म्यूकस होता है और ब्लड भी मल के साथ बॉडी से बाहर जाने लगता है, जो कि इसकी वजह से होते हैं। तो ये आपके हो जाते हैं Protozoan disease है, ब्लेंटेडिस की वजह से होता है, और ये इसलिए फैलते हैं जहाँ पे आसपास में इनके ब्लेंटेडिया कोलाई पाए जाते हैं, और ये जैसे ही इंटेस्टाइन में जाते हैं वहाँ पे अपने ऊपर एक सिस्ट वाल बना लेते हैं जिसे हम लोग इंसेस्टेशन कहते हैं, और इंटेस्टाइन में सुरक्षित पड़े रहते हैं और धीरे धीरे अपनी संख्या बढ़ाते हैं। इसका जो स्पोरोजोइट कंडीशन आती है वो माइग्रेट करके मल के साथ बॉडी से बाहर जाता है और फिर उसके बाद खाने वाले पदार्थों से होकर के फिर व्यक्ति के बॉडी में चला जाता है और इस प्रकार से फैलता रहता है। जीआरडीएसिस अगला रोग है जीआरडीएसिस। यह रोग जियार्डिया लैम्बिलिया आर ड्यूडेनेलिस से फैलता है। इसका कोई भी अभी तक ऐसा नोन नहीं है और इसका ट्रांसमिशन किससे होता है, कंटामिनेटेड फूड और वाटर से, यानी दूषित जल और पानी से फैलता है। Mucosal damage of the related to the mucosal inflammation and release to the lectin and proteinases. Malabsorption of the, कह रहा है कि यहाँ पे भोजन को अच्छी तरह से एब्जॉर्प्शन नहीं होता, जिससे कुपोषण की कंडीशन बनी रहती है।
The parasite is present in the duodenum. Parasite कहाँ पे जाकर के स्थिर होता है? ड्यूडेनम पे स्थिर होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे, वाटरी ऑफ द बाकी इससे कोई मतलब नहीं, डायरिया जैसी कंडीशन देखने को मिलती है। लेस्मानिया और Kala azar, लेस्मानिया डोनोबानी से फैलने वाला या लेस्मानिया डोनोबानी प्रोटोजोआ से फैलने वाला एक रोग है, लेस्मेनियासिस, या इसी को Kala azar के नाम से जाना जाता है। यह एक मक्खी से फैलता है, सैंड फ्लाई कहते हैं, बालू मक्खी कहते हैं, ये इससे फैलता है। और जीनस ऑफ द फ्लेबोटोमस, ये जीनस से इससे फैलता है। और the flagellated promastigotes of the proto parasite bind to the macrophage of the, ये जो है ये फैल जाते हैं। सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी में ये नुकसान पहुंचाते हैं। और इनलार्ज लीवर, इसकी वजह से लीवर बड़ा हो जाता है, स्प्लीन बड़े हो जाते हैं, फीवर रहता है और शरीर में स्किन डार्कनेस आने लगती है। तो ये कुछ छः सात रोग ऐसे हैं जो आपके TGT, PGT, Lt और GIC के एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक नज़र मैं आपको दिखा दूं कि नोट्स कैसा है। इस नोट्स को अगर आप ध्यान से देखना चाहें तो टोटल 56 पेज का यूनिट फर्स्ट का आपका नोट्स है और इसमें सारी चीज़ें आपकी एक एक करके दी गई हैं। मुझे नहीं लगता कोई ऐसी चीज़ है जो आपके एग्जाम में पूछी गई हो और यहाँ पे ना रखी गई हो। चूँकि यहाँ पे एक चीज़ आपके इसके साथ साथ सभी फाइलम, सभी ग्रुप, सारी चीज़ें हैं जैसे, और उसके बाद यहाँ जैसे आप देखिए प्रोटोजोआ शुरू हो जा रहा है, प्रोटोजोआ भी आप ख़त्म करेंगे, Protozoan disease आपका ख़त्म हो गया था, प्लाज्मोडियम है, और फिर इसके बाद आ जाएंगे यूग्लीना है, यूग्लीना के बाद आपका क्यू ए सेशन है यानी क्वेश्चन आंसर सेशन है, फिर उसके बाद पैरामीशियम है, पैरामीशियम के बाद यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पे आपका फिर क्यू ए सेशन है यानी क्वेश्चन आंसर सेशन है, फिर एग्जाम पॉइंट्स हैं, पोरी, अब आपका शुरू होता है पोरीफेरा, यानी टोटल आपका एक एक जो भी फाइलम है, जो भी क्लास है, जो भी उसके टॉपिक्स हैं आपके कोर्स में रखे गए, उन सभी टॉपिक को रखा गया है। तो नोट्स आप ज़रूर परचेज करें। अगर आप नोट्स, एग्जाम पॉइंट और जो है नोट्स को, एग्जाम पॉइंट को, बूस्टर डोज को और साथ में आप जो है एनसीईआरटी क्वेश्चन आंसर को परचेज करते हैं तो वो आपको मिलता है 199 में। और अगर आप सिर्फ एग्जाम पॉइंट परचेज करते हैं, एग्जाम पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, वो आपको मिलता है 99 रुपीज़ में। तो आप ज़रूर हमारे व्हाट्सअप नंबर पर व्हाट्सअप करें और इस बैच का हिस्सा बन करके इसका लाभ अवश्य उठाएं, अपने मित्रों को भी बताएं। फिर हम मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और क्लास के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।